जी गुलजार भाई, कोई बात या फिर आगे चलें?
हाँ, मैं आपसे स्क्रीन शेयर करूँगा क्योंकि मेरा एक सीक्रेट विज़िट था मिडल ईस्ट के एक बड़े प्रोग्रेसिव कंट्री टर्की में और वहाँ मैंने आपके लिए कुछ चीज़ पेश करता हूँ।
ओ हो हो! दुआएँ माँगी। मैं समझा मैं समझा कह रहे हैं वहाँ पे मैं गया वहाँ हाया सोफिया में उधर उधर मन्नत मान के आया। <laughs> अच्छा स्टोइक भाई गिर गए मेरा ख़्याल।
एक सेकंड
अच्छा। आजा।
सबसे पहले तो हाया सोफिया में मैं दाखिल हुआ और मैंने आप अ, स्क्रीन शेयर कीजिएगा।
अच्छा।
आपने आप एक मुल्हिद हैं और आपसे मैंने नमाज़ पढ़वाई है हाया सोफिया में जो मस्जिद में इमाम साहब थे, वहाँ पे मैंने आपसे नमाज़ पढ़वाई, चेक कीजिएगा।
हुँ, अच्छा। <chuckles> अच्छा, ये आप कब होके आए यहाँ से? जब ये पिछले अरसे कुछ अरसे आप गायब थे, तो आप अच्छा, ये आप शरारतें कर रहे थे वहाँ पे। ख़ैर हाया सोफिया में टर्की में हमें लोग नहीं इतना जानते। चलें आगे मेरा ख़्याल आपका। तो ये अम हाँ।
नहीं। जी, आप बोलें। मैं एक कुछ पिक्चर्स भी हैं।
नहीं, मैंने यही कहा, मैंने कहा हाँ, मैंने कहा टर्की में लोग हमें इतना ज़्यादा नहीं जानते, लेकिन वो अ अ, मक्का जाएँ फिर मज़ा आएगा।
मक्का में तो हो चुका है आपका, शेयर हो चुका है।
<chuckles> नहीं, आप करें ना जाके।
ये देखें, ये है हज़रत अली की तलवार, ये हमने देखी है।
हाँ। अच्छा, तौबा नहीं मैंने नहीं देखनी भाई, ओ भाई हमें अच्छा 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 वाली अच्छा असल वाली तलवार।
मैं वो क्या?
मैं समझा वो वाली।
आप डर गए?
मैं समझा मैं नहीं, मैं वो दूसरी तलवार समझा।
नहीं। नहीं, नहीं, ये 1 सेकंड वो चला गया है।
अच्छा, दिखाएँ, दिखाएँ। अ, अच्छा आप भी वाक़ई डर गए कि मैं वाक़ई डर गया हूँ। <chuckles> आपने उतार ही दिया वो।
देखिए, अब मैं थोड़ा-सा मैं सिर्फ़ ये कह रहा था कि जो मैं वहाँ पे विज़िट किया था मैंने इस्तांबुल में, पहली बात तो बहुत ही ब्यूटीफुल सिटी है और वर्थ मनी है कि आप वहाँ जाएँगे तो आपको बहुत सीखने को मिलेगा।
मैं कॉमेडी करता होता हूँ थोड़ी।
इसमें मैंने 3 लोगों से वहाँ पर बात की है। एक टैक्सी ड्राइवर से, एक अपना जो फ्रंट डेस्क का होटल होता है और एक टर्किश लड़की जिसने हमें टैक्सी लाने में हेल्प आउट किया था। तो मैंने उनसे पूछा टर्की के बारे में, तो मैं आपसे 2 से 3 मिनट में शेयर करता हूँ बात। देखें, किसी भी कंट्री में जाएँ और आप उनसे गुफ्तगू करें, वो हज़ार किताबें पढ़ने से ज़्यादा आपको लर्निंग होती है।
जी, जी।
वो मुहावरा है ना कि सा 100 किताबें पढ़ो और 100 मील तुम चलो बराबर है।
ओह यस।
एक अच्छा मुहावरा है ये।
तो जो टर्किश लड़की थी उसने हमारे लिए टैक्सी वगैरह का बंदोबस्त किया था एयरपोर्ट पर और फिर वो हमारे साथ बैठी रही कि टैक्सी जब तक आ ना जाए। और वो पूरा यूरोपियन उसका ड्रेस था, कोई दुपट्टा नहीं था, बिल्कुल जैसे होते हैं स्कर्ट पहनी हुई थी। मैंने उससे पूछा कि तुम्हारा उर्दगान के बारे में क्या ख़्याल है और आप एज़ ए लड़की की फ्रीडम को कैसे लेते हो? तो उसने बोला भाई हम तो यूरोप की वजह से बचे हुए हैं। उसने कहा कि यूरोप का हमारे में टच आता है, इस वजह से हमारी औरतों को उस तरह की प्रॉब्लम नहीं है जो दूसरे इस्लामिक कंट्री में है। एक तो व्यू उससे ये मिला। दूसरा मिला कि मैंने फ्रंट डेस्क वाला जो था, जो हमारे होटल में था, मैंने उससे बोला कि आपने आप लोग बिलीव करते हो गॉड पर? अब मैं टर्किश बंदे से पूछ रहा हूँ, लड़के से। मैंने कहा कि आप लोग गॉड पे बिलीव करते हो और इस्लाम को कैसे देखते हो? तो उसने बोला हम सब हमारा फेथ होता है, हम लेकिन उस पे सीरियस नहीं होते। हम उसको प्रैक्टिस में नहीं लाते। हमें पता है कुरान अल्लाह की किताब है, बट हम उसको अमल में नहीं लाते, बस ये हमारा और आपका फ़र्क है। तो मैंने कहा कि आपने कुरान पूरा ट्रांसलेशन से पढ़ा है? उसने बोला हाँ। मैंने कहा आपको वाइफ बीटिंग वाली वर्स पढ़ी है आपने? कह रहा है मुझे याद नहीं है। मैंने उसको जब पढ़ाई, वो यकीन माने उसका जो फेथ था वो डगमगाया, क्योंकि वो एक आम पाकिस्तानी की तरह ऐसे नहीं होते हैं कि क्रिटिकल थिंकिंग उनकी बिल्कुल मस्ख हो चुकी है, ज़ीरो हो चुकी है। वो थोड़ी देर के लिए परेशान सा हुआ। उसने कहा ये मैं क्या पढ़ रहा हूँ? ना उसने कोई बहानेबाजी की, ना उसने बोला इसका तर्जुमा गलत है। उसने अपने फ़ोन पे टर्किश ट्रांसलेशन खोला हारिस, ठीक है? और उसने मुझसे कोई बहस नहीं की, जैसे पाकिस्तानी करते हैं हमारे। उसने बोला अच्छा वाइफ बीटिंग की बात हो रही है। मैंने कहा ट्रांसलेशन में तो गड़बड़ नहीं कह रहे नहीं। फिर मैंने कहा तुम्हें अब क्या लगता है कि कायनात का बनाने वाला औरत को मारना कहेगा? तो अब उसने बोला मारना तो औरत को गलत है। और फिर उसको अपने बाप का याद आया, उसने कहा कि मैं जो कुछ करना चाहता हूँ, मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, मैं अपनी अम्मी के लिए कुछ करना चाहता हूँ, मेरी माँ को मेरा बाप टर्किश मैन पीटता था। उसको बहुत वो चीज़ क्लिक की, उसने फिर सोचा मैं बात करूँगा। मैं कहा अब तुम्हारा फेथ डगमगाता है, कह रहा I will think about it. Last एक और बंदे से मैंने बात की, टैक्सी ड्राइवर था, मैंने कहा उर्दगान के बारे में क्या सोचते हो आप? तो उसने बोला वो मुसलमानों के लिए अच्छा है, टर्की के लिए अच्छा है। मैंने कहा और? कह रहा सारे मुसलमानों के लिए अच्छा है। तो वो तस्बीह भी पढ़ रहा था। तो टर्की में आपको मिक्स लोग मिलेंगे, लेकिन उनमें शिद्दत की बहुत कमी नज़र आएगी। बड़े टॉलरेंट होते हैं, आपको सुनेंगे। इवन मैंने बताया कि मैं एक्स मुस्लिम हूँ, दे वर फाइन। तो कंट्री टू कंट्री चेंज होता है कि मैं समझता हूँ मिडल ईस्ट का ये जो कंट्री है, ये बेहतर है because of European जो उसके थोड़ी वैल्यूज़ आ जाती हैं। वहाँ पे हम बहुत सारे हम घूमे, वो एक अलग बात है। हाया सोफिया में सर ढक रही थी औरतें और पूरी स्कर्ट में आ रही हैं। यहाँ इनके रूल खत्म हो जाते हैं कि मस्जिद में कितनी रिस्पेक्ट होनी चाहिए। अब एक बात बताएँ, ये मस्जिद अल्लाह की थी, तो मुझे तो फ़ौरन वहाँ हार्ट अटैक होना चाहिए था जब मैंने आपकी पिक्चर वहाँ वीडियो लगाया। अगर अल्लाह होता तो मुझे कुछ कर देता, मैं आपकी पिक्चर वहाँ शेयर नहीं करता। लास्ट पॉइंट हाया सोफिया
टर्की का टर्की का हाल टर्की का हाल मैं आपको दिखा दूँ, टर्की हर जगह का अपना इस्लाम होता है। ये देखें खातून जो है ना बिकिनी में नमाज़ पढ़ रही हैं।
अरे! मैं तो करीब ही था उस तरफ। ओह! Okay, okay.
ये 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 बिकिनी में खातून नमाज़ पढ़ रही
इस पे फ़िक़्ह क्या कहती है?
है। <laughs> इसमें क्या फ़िक़्ह कहती है, ज़ाहिर बात है।
बैठ के खामोशी से देखती है मेरा ख़्याल बस।
नहीं, ये लौंडी का ड्रेस है।
हाँ, तो ये
नहीं, नहीं, फिर इसको अलाउ कर देंगे।
नहीं, नहीं, लौंडी नहीं, नहीं, लौंडी लौंडी के ड्रेस में और ये हमने उसमें दिखाया था, स्टोइक नहीं दिखाया था कि लौंडी का सतर जो है ऑब्वियसली सिर्फ़ वो नाफ़ से अ, घुटने तक है, यानी उसके ऊपर छाती उसको कवर करने की ज़रूरत नहीं है। तो भाई इसका मतलब फिर वो क्योंकि सतर में ही आपने नमाज़ पढ़नी होती है ना असल में, तो आप उसमें नमाज़ पढ़ सकते हैं। फिर ये क्या क ठन-ठन गोपाल <laughs> नमाज़ पढ़ी जा रही है। तो ये इनका बहरहाल हाल है।
जी और बस अ, वहाँ पे ब्लू मॉस्क में गया, वहाँ पर उन्होंने बहुत सारी इस्लामी किताबें थी और वो मुसलमान उसको टच नहीं कर सकते थे। वो कह रहे थे ये नॉन मुस्लिम की तबलीग के लिए। तो मैं घुस गया उन किताबों में, तो उन्होंने कहा अच्छा अगर आपका कोई एक्स अ, कोई अ, नॉन मुस्लिम दोस्त है उसको किताबें दे देना। मैंने बहुत सारी वहाँ से किताबें ली हैं, उनको क्या पता था यहाँ इल्हाद का पूरा काम चल रहा है। तो ये मेरा छोटा-सा अ, मैंने टर्की का शेयर करना था आपसे। बाकी बहुत
गुलज़ार भाई आप वहाँ भी काम डाला है, वो एक बंदे को शक में डाल के आ गए।
आप वहाँ पे भी शरारत कर रहे हैं। आप म ये एक्स मुस्लिम जो है ना बाज़ नहीं आते बस। अब लोगों के ईमान डगमगाने के
मगर इसके लिए मगर इसके लिए हमारी बेगम साथ थी, उन्होंने कहा भाई ऐसा ना हो किसी ने तुम्हारी बहुत कुट पड़ ली हो। तुम जो उँगली करते हो लोगों में, कोई भी मार सकता है। मैंने कहा रिस्क तो है फिर।
हाँ। हाँ, वो बस ये कीड़ा आप एक दफ़ा आ जाए फिर एक्टिविस्ट का कीड़ा आराम से मरता नहीं है। तो चलें, बहुत शुक्रिया आपका, आपने ये छेड़ा और हमें बताया नहीं, आप भी चुप-चपीते ही होके आ गए, हमें बताया नहीं, आप इधर से पास ही होके गए हैं।
Thank you. मैं सदर बुश के साथ पहले मेरा इराक विज़िट था और उसके बाद मैं टर्की गया हूँ, हेलीकॉप्टर।
चलें, च हमें भी हमें भी साथ अपने प्राइवेट जेट में बिठा लिया करें कभी-कभार, ठीक है? मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।